Limitations of the civil disobedience movement, सविनय अवज्ञा आंदोलन की सीमाएं क्या थी, इस विषय पर हम लोग अभी बात करेंगे। हमारा प्रयास होगा कि Civil Disobedience Movement की सीमाओं को हम समझ सकें, Limitations को हम जान सकें। The Civil Disobedience Movement that started with breaking of the salt law at Dandi by Mohandas Karamchand Gandhi was the second mass movement by him. After the First World War, the entire world except the USSR was trapped in the worldwide economic depression of 1929, 1934-35. प्रथम विश्व युद्ध के बाद जो विश्वव्यापी आर्थिक मंदी आई 1929 में, उसकी चपेटे में सोवियत संघ को छोड़ करके लगभग सभी देश आए। कोई थोड़ा आया, कोई ज्यादा आया। जो ज्यादा उछल रहा था वो चपेटे में ज्यादा आया, जो कम उछल रहा था वो चपेटे में कम आया। और जो फर्स्ट वर्ल्ड वार से अपने को अलग कर लिया वो बच गया, यानी सोवियत संघ बच गया। इसके चपेटे में बहुत बुरी तरह से ब्रिटेन भी आया और ब्रिटेन की हालत खास करके इकोनॉमिक कंडीशन बहुत खराब हो गई। यह वो दौर था जब भारत में वायसराय हुआ करता था लॉर्ड इरविन और ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे Ramsay MacDonald. Reconstruction of British economy, how to come out of the worldwide economic crisis, कैसे बाहर निकला जाए। They had been looking for every opportunity to implement and collect taxes in maximum amount. ज्यादा से ज्यादा तरह के टैक्स लगाए जाएं और अगर लगाने की संभावना ना हो तो टैक्स की जो रेट है, दर है, उसको बढ़ाया जाए और ब्रिटेन को आर्थिक मंदी से बाहर निकाला जाए। इसी क्रम में अंग्रेजों ने भारत में नमक कानून लगाया, यानी सॉल्ट के ऊपर टैक्स लगा दिया। इसके विरोध में मोहनदास करमचंद गांधी ने साबरमती आश्रम अहमदाबाद से दांडी पोर्ट तक यात्रा की और शुरू से अंत तक उनके साथ 78 फॉलोअर्स रहे। यहां कहने का मतलब यह है कि गांधी जी के 78 फॉलोअर्स जो साबरमती आश्रम से चले थे वो दांडी पोर्ट तक, नमक कानून तोड़ने तक उनके साथ रहे। इस बात को हम लोगों को ध्यान में रखना होगा, इस टॉपिक को समझने के लिए यह बहुत जरूरी है। अब बात आती है कि इसी नमक कानून को तोड़ने के साथ Civil Disobedience Movement शुरू हो गया। रैमजे मैकडोनल्ड और लॉर्ड इरविन का एक ही प्रयास था कि इस मूवमेंट को कमजोर किया जाए, इस मूवमेंट को रोका जाए, और इसके लिए उन लोगों ने तरह-तरह के हथकंडे अपनाए। अगर आप इसके बारे में ज्यादा डिटेल जानना चाहते हैं तो हम लोगों ने सॉल्ट मार्च, दांडी मार्च के ऊपर एक अलग से डिटेल्ड वीडियो लेक्चर डाला है, आप उसको रेफर कर सकते हैं। नमक कानून तोड़ने के साथ ही जो Civil Disobedience Movement Mohandas Karamchand Gandhi का शुरू हुआ वो बहुत पॉपुलर हुआ। गांव में भी लोगों ने सपोर्ट किया, शहरों में भी लोगों ने सपोर्ट किया। लेकिन जैसा कि हमने पहले कहा है, रैमजे मैकडोनल्ड, लॉर्ड बर्कनहेड और लॉर्ड इरविन के कुटिल कनिंग एफर्ट्स के चलते यह मूवमेंट स्लो डाउन हो गया और गांधी जी को सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट करने के लिए जाना पड़ा गांधी इरविन पैक्ट 1931 के तहत। इसके बाद मूवमेंट और स्लो हो गया। Second round table conference fail हुआ, गांधी जी वापस आए हिंदुस्तान और दोबारा Civil Disobedience Movement को शुरू करने का प्रयास किया, लेकिन वो मोमेंटम नहीं आ पाया और धीरे-धीरे यह मूवमेंट खत्म हो गया, समाप्त हो गया। लेकिन समाप्त होने के पीछे, खत्म होने के पीछे इस Civil Disobedience Movement के Limitations थे, सीमाएं थी, और उन्हीं सीमाओं ने इस मूवमेंट को कई मामलों में कमजोर किया, वीक किया। तो अब हम लोग उन सीमाओं की चर्चा कर लें। मेरे ख्याल से बैकग्राउंड इसका आपको समझ में आ गया होगा। तो इसकी सीमाओं के तहत, Limitations के तहत जो पहला पॉइंट हम लोगों को समझना है, पहली सीमा जो समझनी है वो है Dalit participation in Civil Disobedience Movement.
हमारा सोसाइटी, इंडियन सोसाइटी, दलित लोगों को एक्सप्लॉइट करती आई थी। जो अपर लोग थे वो लोअर लोगों का एक्सप्लॉइटेशन कर रहे थे, सोशली, पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली, रिलीजियसली, हर तरह से। ये जो दलित सोसाइटी थी इसको मोहनदास करमचंद गांधी कहते थे हरिजन। ठीक इसी सोसाइटी को भीमराव अंबेडकर कहते थे दलित, यानी डिप्रेस्ड क्लासेस। और मोहनदास करमचंद गांधी क्या कहते थे? हरिजन। यानी यहां विचारधारा का अंतर था। मोहनदास करमचंद गांधी और भीमराव अंबेडकर दोनों ही चाहते थे कि इस शोषित समाज का विकास हो। दोनों ही चाहते थे कि this exploited class, this suppressed class should be brought forward, इसको आगे लाया जाना चाहिए। Both were in favor of giving privileges to them, but both had different ways. दोनों के रास्ते थोड़े अलग-अलग थे, ऑब्जेक्टिव में कमी नहीं थी, दोनों एक ही थे। भीमराव अंबेडकर का कहना था कि जब आप हमें अछूत मानते हैं, दलित मानते हैं, तो हमसे आप Civil Disobedience Movement में सपोर्ट की उम्मीद क्यों रखते हैं? When we are untouchable in society, in religion, in economy, then in freedom struggle of India, how can we be touchable? हमें आप अछूत कहते हो, शोषित कहते हो, दलित कहते हो, हरिजन कहते हो, और दूसरी तरफ आप हमसे सविनय अवज्ञा आंदोलन, Civil Disobedience Movement में सपोर्ट भी लेना चाहते हो। यह कैसे संभव है? समाज, धर्म, राजनीति, अर्थव्यवस्था, इसमें हम अछूत, और स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेने के लिए हम छूत। आश्चर्य है, ऐसा नहीं हो सकता। तो एक लिमिटेशन तो यह हो गया कि दलित class, Harijan class, exploited class did not participate in the Civil Disobedience Movement. अब आते हैं दूसरी बात पे, the Indian Muslim League. Indian Muslim League Mohammad Ali Jinnah के लीडरशिप में मोहनदास करमचंद गांधी के Civil Disobedience Movement के सपोर्ट में नहीं खड़ी हुई।
इसके पीछे उनकी अपनी सोच थी। वो ये मानते थे कि Civil Disobedience Movement के समर्थन में कुछ कट्टरवादी हिंदू संस्थाएं हैं। The Muslim League under the leadership of Muhammad Ali Jinnah was suspicious of the approach of the Indian National Congress, the approach of Mohandas Karamchand Gandhi, especially with reference to the Sanatanis, with reference to the Rashtriya Swayamsevak Sangh, with reference to the Hindu Mahasabha. Muhammad Ali Jinnah was afraid of the dominance of Pandit Madan Mohan Malviya, Vinayak Damodar Savarkar and Lala Lajpat Rai, leaders of the Muslim League, the active members of the Muslim League and the followers of the Muslim League had suspicion and distrust on the approach of the fundamentalist Hindu organizations and leaders who had been supporting the civil disobedience movement. तीसरी बात पे आते हैं। When Gandhi-Irwin Pact was signed in 1931, Mohandas Karamchand Gandhi decided, agreed to suspend the civil disobedience movement and participate in the second round table conference at London. In the second round table conference, there was a clash between Mohandas Karamchand Gandhi and Dr. Bhimrao Ambedkar on the issue of separate electorate to the depressed classes, to the Dalit classes, to the Shoshit classes, to the Harijans. When the movement, I mean the civil disobedience movement started, it was supported by almost all, I repeat once again, almost all the sections of our society. The workers in the industries and the peasants and farmers, the agricultural laborers in agricultural fields. They had been supporting the civil disobedience movement since beginning. As the movement progressed, जैसे जैसे movement आगे बढ़ा, industrial workers को लगा, the industrial workers realized, they observed that the industrialists against whom they had been fighting for their rights had also been there in the movement, had also been there in the movement.
They had also been supporting the movement. तो वर्कर्स को यह लगा कि जिन इंडस्ट्रियलिस्ट के अगेंस्ट में वो लड़ रहे हैं अपने अधिकारों के लिए, वो भी इस मूवमेंट में शामिल हैं, तो मोहनदास करमचंद गांधी इनके डिमांड्स के लिए कैसे लड़ पाएंगे। इसलिए धीरे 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 वर्कर्स ने अपना पार्टिसिपेशन जो एक्टिव हुआ करता था उसको धीरे धीरे स्लो डाउन कर दिया। The same way agricultural laborers, agricultural workers, poor peasants and farmers who had been supporting, who had been actively supporting the civil disobedience movement, decided to slow down, decided to withdraw their support. The reason was the landlords against whom these laborers, these poor peasants and farmers had been fighting, had been supporting the civil disobedience movement. जिन जमींदारों के खिलाफ, जिन लैंडलॉर्ड्स के खिलाफ कृषक मजदूर, गरीब किसान लड़ रहे थे अपने अधिकारों के लिए, वही लैंडलॉर्ड्स, वही जमींदार गांधी जी को सपोर्ट कर रहे थे Civil Disobedience Movement में। अब इन मजदूरों को लगा, इन गरीब किसानों को लगा कि जिनके खिलाफ वो बात करना चाहते हैं गांधी जी से, वो तो इनके सपोर्ट में खड़े हैं। इसलिए धीरे-धीरे उन लोगों ने भी अपना सपोर्ट कम कर दिया, स्लो डाउन कर दिया, रोक दिया। I repeat the points once again. First limitation, participation of depressed classes or Dalit classes or Shoshit classes or Harijans under Bhimrao Ambedkar. Second, participation of the Muslim League. Third, the clash between Mohandas Karamchand Gandhi and Bhimrao Ambedkar in the Second Round Table Conference at London in 1931 on the issue of separate electorate. Fourth, the participation of industrial workers in the civil disobedience movement. And fifth, the participation of agricultural workers, poor farmers and peasants in the civil disobedience movement. Here I must tell you one thing. Women in India, whether they belong to any family, any caste, creed, language, region, religion, they all supported the civil disobedience movement. I hope the topic, Limitations of the Civil Disobedience Movement, is clear to all of you. Thank you very much. God bless you all. Please do take care of your health and studies.